धार जिले के धर्मपुरी पुलिस के द्वारा पक्षपात कर भेदभाव पूर्वक तरीके से कार्रवाई करने पर मुस्लिम समाज में आक्रोश है। मुस्लिम समाज के लोगों ने पुलिस अधीक्षक एसपी कार्यालय धार पहुंचकर आवेदन सौंपकर मामले की जाँच एवं कार्रवाई की मांग की है। मुस्लिम समाज के कुछ जिम्मेदार लोगों ने मंगलवार को एसपी कार्यालय पहुंचकर धर्मपुरी थाना प्रभारी सहित समस्त थाना स्टाफ पुलिसकर्मियों की शिकायत करके ये आरोप लगाया कि धर्मपुरी पुलिस राजनीतिक दबाव में आकर पक्षपात करके मुस्लिम समाज को टारगेट कर रही है तथा अन्य समाज के आरोपियों को बचाने की हर संभव कोशिश कर रही है। मुस्लिम समाजजनों ने बताया कि कुछ महीने पहले हमारे द्वारा मुस्लिम समाज के प्रति नफरत फैलाने वाले कुछ स्थानीय लोगों के खिलाफ धर्मपुरी थाने पर आवेदन देकर कार्रवाई की मांग की गई थी, परंतु पुलिस द्वारा अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है। देरी का कारण पूछे जाने पर पुलिस द्वारा बहाने बनाए जा रहे हैं। वहीं दूसरी ओर हिंदू समाज के द्वारा एक मुस्लिम युवक की शिकायत की गई थी, जिस पर पुलिस ने जुलाई महीने में धारा दो सौ पंचानवे का के तहत प्रकरण दर्ज कर आरोपी को जेल भेज दिया था, जिसे कोर्ट से 8 जुलाई को जमानत पर रिहा किया गया था। परंतु पुलिस द्वारा एक बार फिर उसी मुस्लिम युवक पर एक सौ तिरपन खा के तहत पुनः मामला दर्ज किया गया है। साथ ही पुलिस द्वारा बिना सर्च वारंट के आरोपी के घर और दुकान की तलाशी ली गई है। आरोपी के परिवारजनों, जिसमें महिलाएँ भी हैं, के साथ अभद्र व्यवहार किया गया तथा धमकी भी दी गई है, जिसके कारण आरोपी के परिवारजनों में भय का माहौल है। साथ ही मुस्लिम समाज द्वारा की गई शिकायतों पर अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं की गई है। इससे साफ जाहिर होता है कि अपने क्षेत्र में शांति स्थापित करना ही जिस पुलिस प्रशासन की मुख्य जिम्मेदारी होती है, वही पुलिस अब भेदभावपूर्ण कार्रवाई करके अपने अधिकारों का दुरुपयोग कर रही है तथा राजनीतिक षड्यंत्र का शिकार होकर क्षेत्र के माहौल को संकट में डाल रही है। पुलिस की इन हरकतों की वजह से क्षेत्र के मुस्लिम समाज का पुलिस प्रशासन से भरोसा उठना स्वाभाविक है। वहीं इस मामले में जब धर्मपुरी टीआई सुबोध श्रोत्रिय जी से बात की गई तो उनका कहना था कि ये सब युवक को बचाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कहीं ना कहीं टीआई खुद बातों से बचते नजर आए। आइए आपको बताते हैं कि क्या कहा टीआई साहब ने। मैं आपसे जानना चाह रही थी कि ये जो मुस्लिम समाज ने पुलिस पर एक तरफा भेदभाव पूर्वक कार्रवाई के आरोप लगाए हैं, इस पर आपका क्या कहना है और इसमें कितनी सत्यता है सर?
ये लोग गलत बोल रहे हैं।
जी सर, लेकिन उनके द्वारा कहा जा रहा है कि लगातार उनके अगर कोई भी ऐसे केसेस होते हैं तो उन्हें सॉल्व नहीं किया जाता है, कार्रवाई नहीं की जाती है। कई पुराने मामले हैं जो अभी तक पेंडिंग हैं।
नहीं, इनका कहना गलत है।
जी सर, और जिस मुस्लिम युवक पर अभी कार्रवाई हुई है और उस पर पहले से धाराएँ लगी हुई थी।
अभी कार्रवाई नहीं हुई, फरार चल रहा है वो।
अच्छा।
हाँ उसको बचाने के लिए लगे हुए हैं। ठीक नमस्कार।
आपका नाम?
मेरा नाम अजहर खानदेशी है, अहले सुन्नत मुस्लिम जमात के नायब पद पर पदस्थ हूँ मैं।
किस विषय में आज आप
आज हम धरमपुरी स्थानीय पुलिस द्वारा पक्षपातपूर्ण कार्रवाई कर की जा रही है और विशेष धर्म को टारगेट कर कर उस पर एफआईआर दर्ज की जा रही है। इस संबंध में श्रीमान एसपी साहब के समक्ष मिलने के लिए आए थे, जिसमें एडिशनल एसपी साहब से आज हमारी चर्चा हुई। इस संबंध में हमारे द्वारा पूर्व में दिए गए आवेदनों की भी प्रतिलिपि संलग्न की गई है, जिस संबंध में कि विशेष धर्मों वालों द्वारा जो धर्म मुस्लिम समाज को बदनाम करने के लिए जो पोस्टें डाली थी, उस संबंध में भी हमने उन्हें एक आवेदन दिया है और एसपी साहब से मांग की है कि मतलब सभी के खिलाफ सख्त सख्त कार्रवाई की जाए।
हाँ, आरोप ये भी है कि जो इस युवा पे यानी कार्रवाई हुई है उसके ऊपर पूर्व में कार्रवाई हो चुकी है।
जी हाँ, इस युवक के ऊपर पूर्व में इसी मुकदमे में कार्रवाई हो चुकी है और पुनः उसी पोस्टों को लेकर पुनः इसके ऊपर एफआईआर दर्ज की गई है। इस संबंध में भी हमारे द्वारा साहब को अवगत कराया गया और उसकी जांच की मांग की गई है।
ठीक।
VOICEOFRIGHTS के लिए धर्मपुरी से सैयद जफर अली की रिपोर्ट।